हेलो पब्लिक, क्या हो रहा है? तो क्या आपको पता है कि अगर आपके पास एक सैमसंग डिवाइस है 2021 या 22 का मॉडल, तो उसमें एक बिल्ट-इन स्क्रीन रिकॉर्डिंग मौजूद है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, आप अपने स्क्रीन को स्वाइप डाउन करेंगे और स्वाइप डाउन में आपके पास नोटिफिकेशंस और कंट्रोल पैनल का एक मिनिमल वर्जन खुलेगा। अगर आप नोटिफिकेशन पैनल के ऊपर के एरिया को पकड़ के दोबारा स्वाइप डाउन करेंगे तो आपका कंट्रोल पैनल एक और वाइडर स्क्रीन को कवर करके पूरा खुल जाएगा। यहाँ पर आपको सारे ऑप्शंस दिखेंगे जैसे कि वाईफाई और ब्लूटूथ, पोर्ट्रेट वगैरह वगैरह। इन्हीं ऑप्शंस में या तो स्क्रीन रिकॉर्डर ऑलरेडी मौजूद होगा या अगर नहीं है तो आप इसको एडिट करके ऊपर टॉप राइट आइकन से एडिट बटन्स पे क्लिक कर सकते हैं और एडिट बटन्स में आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग चूज़ करके उसको ड्रैग कर सकते हैं। एक दफ़ा आपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑप्शन इसमें ऑलरेडी ऐड कर लिया है तो फिर सिर्फ उसको टैप करने से आपके पास स्क्रीन रिकॉर्डिंग की सेटिंग्स का पॉपअप खुल जाएगा। तो उसमें आप सेट कर सकते हो कि आपको सिर्फ मीडिया साउंड्स चाहिए या फिर कोई साउंड ही नहीं चाहिए, या फिर मीडिया साउंड्स के साथ साथ अपनी वॉइस माइक साउंड्स भी चाहिए कि नहीं, और शो टैप्स एंड टचेस, मतलब जहाँ जहाँ स्क्रीन पे आप टच करोगे, टैप करोगे, वो भी उसमें दिखाना चाहिए। एक दफ़ा आपने इसको सेटिंग्स को सेट कर दिया, आप स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे टैप कर सकते हो एंड दैट्स इट, आपकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग सेव हो जाएगी। एक और यूनिक फीचर इसमें यह है कि अगर आपने अपने फ़ोन को पोर्ट्रेट में लॉक कर रखा है तो आपकी जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग होगी वो पोर्ट्रेट में होगी, लेकिन अगर आप उस पोर्ट्रेट लॉक को हटा दो, ओरिएंटेशन को चेंज कर लो और आप अपने फ़ोन को हॉरिजॉन्टली पकड़ लो, तो फिर वही सेम स्क्रीन रिकॉर्डिंग आपको हॉरिजॉन्टली भी अवेलेबल होगी। तो ये है सैमसंग का बिल्ट-इन स्क्रीन रिकॉर्डर और इसमें फिर फर्दर आपको कोई और ऐप इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है और आपके पास एक अच्छा स्मूथ इंटरफेस के साथ एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग मौजूद है। ठीक है, तो इसको इस्तेमाल करिए और अगर इससे रिलेटेड कोई डाउट हो तो हमें बताइए। ठीक है, चलिए अगले में मिलते हैं।